नमस्कार दोस्तो आप सभी का वेलकाम है पीएस क्लासेज में जैसा कि दोस्तो आप जानते हैं सबसे विश्वासनी और फ्रमाणी सुचना लेकर के पीएस क्लासेज प्रियागराश्थ से प्रेजिंट होता है दोस्तों आज किसी वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बिग ब्राकिंग नियूज निकल कर क्या रहे है UPTG, TPGT सिच्छक भरती UPLT ग्रेट सिच्छक भरती और इसके साथ हम बात करेंगे प्रात्मिक सिच्छक भरती ज़र 23 पर आ रही बड़ी अपडेट को लेकर लेकिन दोस्तों इस वीडियो में आप एंड तक बने रहेगा स्किप मत करिएगा क्योंकि अगर आप B.A.B.T.C के स्टुडेंट हैं तो इसमें आप के लिए बहुत ही महत्वपोर्ट सूचना है तो दोस्तों अगर अभी तक भी आपने हमारी चैनल को सब्सकाइब भी नहीं किया होगा तो सब्सकाइब कर लेजेगा और राइट सेड़ी में लाइकन के बटम को प्रेस कर दीजेगा चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं बिदान सबा में हाली में बेसिक सिचा मंतरी संदीप सिंग द्वारा प्रात्मिक बिद्यालों में सिच्चक भरती प्रक्रिया को शुक्रवा शुरू करने श्रमंदी किसी तरह का प्रस्ताव नहोंने के लिखी जवाब पर युवाव में जवरदस्त रोस ब्यापत है दोस्तों आपको बताते हैं कि बाजपा ने अपने घोशड़ा पत्र में कहा था कि सभी रिक्त पदों को भरना सरकार की प्रात्मिक ता होगी लेकिन प्रात्मिक बिद्यालों सहीत अन विबागों में 6 लाग से ज़्यादा रिक्त पद होने के बावजूद चैन प्रक्रिया अम्मूमन छप है और दोस्तों आपको बताते हैं कि इस संदर में युवामन सयोजक राजेश ने रिक्त पदों सहीत अन विबागों में लाखों रिक्त पदों पर सरकारी भी भागों में करमचारियों की संख्या में तेजी से कमी आई है और बैक लाख बढ़ता गया है जब मुख मंत्रे योगी आदितनात की मार दोजार सत्रह में सरकार बनीत प्रात्मिक विद्यालेव में तकरीवन चार लाख निमी सिच्चक थे जबकि आज यह संख्या घटकर तीन दस्वनों दो तीन दू लाख रह गई है यह हल अन विवाबों का भी है तो दोस्तों बताते कि उन्होंने कहा कि प्रतेश्क में विरुजगारी की वयावा इस्तिती है लेकिन सरकार प्रचार के सिवाए कुछ नहीं कर रही है ग्लोबल इन्वेस्टर्स समीट जैसे आयोजनों का प्रमुक मकसद प्रचार है पहले भी ऐसे आयोजनों का योजनाओं का हल देखा जा चुका है दरसल विरुजगारी के सवाल के समयदान के लिए आर्थिक दिसा बदलने की ज़रूरत है और इसी के साथ दोस्तों हम बात करना चाहते हैं कि UPTGTPGT सिच्चक भरती पर भी बड़ी अपडेट है दोस्तों और इसी के साथ UPLTGREAT सिच्चक भरती पर भी अपडेट निकल करके आ रही है जैसा कि आप जानते हैं नया सिच्चा सिवाचन आयोक का सिर्थव आने वाला है और इसी के साथ दोस्तों आपको बताते हैं कि आठ अप्रेल को रिटार होने जा रहे हैं मादमिक सिच्चा सिवाचन बोर्ड के अध्यच तो रिटार्मेंट के बाद आपको एक बड़ी अपडेट मिल सकती है आप सभी अपनी तैयारी में लगे रहें अच्छानक ही आपकी परिच्चा कराई जाएगी तो आप अपनी तैयारी में लगे रहें और निरंतर तैयारी करते रहें इसकी साथ येल्टी ग्रेट सिचक बर्ति की भी हम बात करें सुचना निकल कर किया यह लगातार जो है वहाँ पर प्रयास किया जा रहे हैं कि जो रिक्तियां आई हुई है उस पर विग्यापन निकाले जाएं तो दोस्तों सब मिला करके अब अंतिम घड़ी आने वाली है इसका भी विग्यापन निकलेगा तो आप सभी अप पाने के लिए पीएस क्लासे को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रीज सब्सक्राइब कर लिजेगा राइट साइड इमेल आइकन की बटम को प्रेस कर दीजेगा ताकि वीडियो का नोडिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँ सके थैंक्स पर वाचिं वाचिं मैं वीडियो